स्पीकर सर, सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मुझे लोक सभा में री इंस्टेट किया और पिछली बार जब मैं बोला पिछली बार जब मैं बोला तो शायद मैंने आपको थोड़ा कश्ट भी पहुँचाया क्योंकि मैंने इतनी जोरों से अदानी जी पे फोकस किया कि जो आपके सीनियर नेता है शायद उनको थोड़ा कश्ट हुआ तो वो जो उनको कश्ट हुआ जोस्ट हुआ अभी करो रहा है, वे जो कश्च रहिए विशेप आईए विशेप रहे in gender. मगर यह सुनुे, तो कुळ स्वा ऊस्का उसका असर शाहिद वो कश्च हो मंगर यह व्यूझत आप पे भी दोड़ा हुआ तो इसके लिए मैं आप से माफी मांगता हूँ मगर मैंने सिर्फ सचाई रखी थी मगर मगर आज आज जो आज जो मेरे बीजेपी के मित्र हैं आज आज आपको डरने की ज़रूद नहीं है आज जो मेरा भाशन है और आप जरो माद जरो माद जरो माद, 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 आज कोई घबराने की जरुरत नहीं है आज मैं अपना भाशन में जो भाशन है वो अदानी जी पे नहीं बोलने जा रहा हूँ आप ठोड़िये तो आप रिलाक्स कर सकते हैं आप शान्त रह सकते हैं क्योंकि मेरा भाशन आज दूसरी डिरेक्शन में जा रहा है रूमी ने कहा था रूमी ने कहा था जो शब रूमी ने कहा था जो शब दिल से आते हैं वो शब दिल में जाते हैं तो आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाह रहा हूँ, मैं दिल से बोलना चाह रहा हूँ और मैं आज आप लोगों पर इतना अक्रमन नहीं करूँगा मतलब एक दो एक दो गोले जरूर मारूँगा, मगर इतना नहीं मारूँगा तो आप रिलाक्स कर सकते हैं अरे रिलाक्स सब उनकी जिहाई समाद लेंगे भी पिछले साल, 130 दिन के लिए मैं भारत के एक कोने से दूसरे कोने तक गया अकेला अकेला नहीं बहुत सारे लोगों के साथ सेर, ये हमारा टाइम कतम करने का साजेशन समुदर अधीर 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 समुदर, समुदर के समुदर के टट से प्लेट, समुदर, समुदर के करने इतक बात के अधीर in कि बर्फिली पहाडी तक चला नहीं लदाक को मैंने नहीं छोड़ा यात्रा अभी खतम नहीं हुई है यात्रा जारी है और जरूर लदाक आएंगे गबराइए मत बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी लोगों ने मुझसे पूछा यात्रा के दौरान यात्रा के बाद किराहुल तुम क्यों चल रहे हो क्या तुम्हारा लक्ष क्या है कन्या कुमारी से कन्या कुमारी से कश्मीर तक क्यों जा रहे हो और जब वो मुझे से पूछते थे, शुरुआत में मुझे मेरे मुझे से जवाब नहीं निकलता है, शायद मुझे ही नहीं मालूम था, कि मैंने यह यात्रा क्यों शुरू की, जब मैं कन्या कुमारी से शुरू हुआ, मैं सोच रहा था, मैं हिंदुस्तान को देखना चाहता हूँ, समझना चाहता हूँ, लोगों के बीच में जाना चाहता हूँ, मगर गहराई से मुझे मालूम नहीं था, थोड़ी देर में, मुझे बात समझ आने लगी, जिस चीज से मुझे प्यार तर था, जिस चीज के लिए मैं मनने को त्यार हूँ, जिस चीज के लिए मैं मोदी जी की जेलों में जाने को त्यार हूँ, जिस चीज के लिए मैंने दस साल हर रोज गानी खाई, उस चीज को मैं समझना चाहता था, ये है क्या, जिसने मेरे दिल को इतनी, आप रनिंग कमेंटरी बांद करोने तो हम भी चलो करेंगे, जिस चीज जिस चीज ने मेरे दिल को इतनी मजबूती से पकड़ रखा था, उसको मैं समझना चाहता हूँ, शुरुआत में, जैसे मैंने शुरू किया, सालों से मैं हर रोज आठ-दस किलोमेटर दोड़ता हूँ, तो मेरे दिमाग में था, कि अगर मैं दस किलोमेटर दोड़ सकता हूँ, तो पच्चिस किलोमेटर चलने का क्या मतलब, कोई बड़ी बात नहीं, यह मैंने सोचा था, आज मैं उस भावना को देखूँ, तो वो अहंकार था, कि मैं यह कर सकता हूँ, यह कुछ नहीं है, तो मेरे दिल में उस समय अहंकार था, मगर भारत, अहंकार को एक दम मिटा देता है, एक सेकंड में मिटा देता है, तो हुआ क्या, दो तीन दिन में, मेरे घुटने में दर्द शुरूओ किया, पुरानी इंजरी थी, और जबर्दस दर्द, हर रोज मैं उठू, और मेरे घुटने में दर्द, हर कदम में दर्द, तो पहले दो-तीन दिनों में, जो अहंकार था, जो मतलब, भेरिया जो निकला था, वो चीती बन देता, एक दम, जो, जो हिंदुस्ताइन को अहंकार से देखने निकला था, वो पूरा मा पूरा अंकार गायब हो गया, और, रोज, मैं, डर डर के चलू, कि क्या मैं, कल चल पाऊंगा, ये, ये मेरे दिल में दर्द था, और जब भी ये डर बढ़ता था, जब भी ये डर बढ़ता था, कहीं ना कहीं से, कोई ना कोई शक्ती, मेरी मदद कर देता, एक दिन, मैं सेह नहीं पा रहा था, एक चोटी सी लड़की आती है, मुझे चिठी दे देता, मैंने चिठी खोली, आठ साल की थी, उसमें लिखा था, राहूल, I am walking with you, don't worry, उसने मेरे, पैर में चोट देखी, और उसने अपनी शक्ती मुझे दे दे, सिर्फ उसने नहीं, लाको लोग में, और शुरुआत में, जब मैं चल रहा था, कोई किसान आता था, कोई किसान आता था, मैं एक दम उसको, पहले उसको अपनी बात बताता, कि आपको ये करना चाहिए, आपको इस प्रकार से काम करना चाहिए, मगर इतने लोग आए, हजारों लोग आए, कि थोड़ी देर में मैं बोल नहीं पाया, मैं, जो मेरे दिल में, बोलने का डिजायर था, वो बंद हो गया, बोली नहीं पाया, क्योंकि इतने लोगों दे बोलना था, और एक, सनाटा सा चाह गया, बीड की आवाज थी, भारत जोडो, भारत जोडो, भारत जोडो, और जो मेरे से बात करता था, उसकी आवाज में सुनका गया, हर रोज, सुबह छे बज़े से, राच साथ आठ बज़े तक, आम आदमी, गरीब, अमीर, बिजनसमेन, किसान, मजदूर, सब की आवाज, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आप, आप कल से रुके हैं, अब थोड़ा और रुक लाओ, पाजदर मिन रुक जाओ, तो, यह चलता गया, मैं, बात सुनता गया, और फिर, मेरे पास, एक किसान आया, और किसान ने हाथ में, रुई पकड़ी हुई थी, और उसने मुझे कहा, उसने कहा, उसने मुझे कहा, मेरे आँख में देखकर, उसने मुझे अपना, वो रुई, रुई का बंडल दिया, और उसने कहा, राहुल जी, यही बचा है मेरे खेट का, यही बचा है, और कुछ बचा नहीं है, मैंने उससे जो, मैं नॉर्मली सवाल पूछता था, भाई आपको भीमा का पैसा मिला, वो पूछा, भीमा का पैसा मिला, वो पूछा, और किसान ने मेरा हाथ पक्रा किसान मुझे कहता है कि नहीं राउल जी मुझे भीमा का पैसा नहीं मिला हिंदुस्तान के बड़े उद्योग पतियों ने वो मुझे से छीन लिया मगर इस बार बड़ी अजीब सी चीज हुई जब मैंने किसान को देखा और वो मुझे से बोल रहा था तो जो उसके दिल में दर्द था वो मेरे दिल में आया जो उसके आँखों में शरम थी जब वो अपनी बीबी से बात करता था वो शरम मेरे आँखों में आई जब हाँ जब जब उसकी जो भूख थी वो मुझे समझाई और उसके बाद यात्रा बिलकुल बदल गई मुझे भीड के आवाज नहीं सुनाई देती थी मुझे सिर्फ उस व्यक्ति के आवाज सुनाई देती थी जो मेरे साथ बात कर रहा था उसका दर्द उसकी चोट उसका दुक मेरा दुक मेरी चोट मेरा दर्द बन लिया समाजने की कोशिश करो बाईयों और बेनों लोग कहते हैं लोग कहते हैं कि ये देश है कोई कहता है ये अलग-अलग भाशाएं है कोई कहता है ये जमीन है, मिट्टी है कोई कहता है ये धर्म है ये सोना है ये चांदी है मगर भाईयों और बेनों सच्चाई है कि ये देश एक आवाज है ये देश शिरफ एक आवाज है ये देश इस देश की लोगों की अवाज है, इस देश के लोगों का दर्द है, दुख है, गठिनाईया है, और अगर हमें इस अवाज को सुनना है, तो हमारे दिल में जो अहमकार है, हमारे जो डिजायर्ज हैं, हमारे जो सपने हैं, उनको हमें परे करना पड़ेगा, जब हम अपने सपनों को परे करते हैं, तब हमें हिंदुस्तान के ओवाज सुनाई देती है, तब तक हिंदुस्तान की ओवाज हमें नहीं सुनाई देती है, अब आप कहोगे, यह बात मैंने नौन कॉन्फिडेंस मोशन में क्यों रखती है? कि इसका क्या मतलब है कि भारत एक अवाज है भारत लोगों का दुख है भारत लोगों ककश्ट है मुश्किले हैं क्यूंकि बाई और बेहनों आप हमें बत रोके गाफे आप हमें बत रोकेगा और मंद रोकेगा पर अप सब्सुन रहे हैं आप हमको फिर मस रोकेगा तो श्पीकर सर श्पीकर सर भारत एक आवाज है भारत इस देश के सब लोगों की आवाज है और अगर हम उस आवाज को सुनना चाहते हैं हमें अहंकार को नफरत को मिटाना पड़े को स्पीकर सर कुछी दिन पहले मैं मनेपूर गया हमारे प्रद्रान मंत्री नहीं गए आज तक नहीं गए क्योंकि उनके लिए मनेपूर हिंदुस्तान नहीं है मैंने मनेपूर शब्द प्रयोग किया मगर आज की सच्चाई यह है कि मनेपूर नहीं बचा है मनेपूर को आपने दो भाग में कर दिया है मनेपूर को आपने बाट दिया है तोड़ दिया है मैं मनेपूर में रिलीफ कैंप में गया रिलीफ कैंप में आज आ रहा हूं आज आ रहा हूं मनेपूर में रिलीफ कैंप में मैंने महिलाओं से बात थी कर देकर देंगे और बनेपुर के कैम्प्स में मैंने महिलाओं से बात की, बच्चों से बात की, जो हमारे प्रदान मंत्री जी ने आज तक नहीं किया। एक महिला मुझे कहती है, मैंने उनसे पूछा, बेहन, क्या हुआ आपके साथ? झाल रेकेक मंत्री उद्था और यहां को साइग मंत्री भुलने कर दो Ingya Canis आप खड़े होगे तो पुरा देश खड़े होगे आपके खड़ा होगा मैं मैं बहुत सारी महिलाओं से बात किया मगर मैं आपको दो उधारन देना चाहता हूँ एक महिला मुझे कहती है मैंने क्या मैंने कहा क्या हुआ तुम्हारे साथ कहती है मेरा चोटा सा बेटा एक ही बच्चा था मेरा एक ही बच्चा था मेरा मेरे सामने मेरे आँखों के सामने उसको गोली मारी है मैं पूरी रात आप सोचिये आप अपने बेटे के बारे में बेटों के बारे में सोचिये मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही जूप नहीं जूप आप बोलते हो जूप मैं नहीं बोलता हूँ मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही और फिर मुझे डर लगा मुझे डर लगा मैंने अपना घर छोड़ दिया जो भी मेरे पास था वो मैंने छोड़ दिया मैंने उनसे पूछा कुछ तो लाई होगी कहती है नहीं सिर्फ मेरे जो कपड़े हैं ये मेरे पास हैं और फिर इदर उदर ढूंटती है और एक फोटो निकालती है और मुझे कहती है ये ही मेरे पास अब बची है एक और एक और उधारन एक और उधारन दूसरे कैम्प में मैं एक महला मेरे सामने आती है मैं उससे पूछता हूँ तुम्हारे साथ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ तुम्हारे साथ और जैसे ही मैंने ये सवाल पूछा जैसे ही मैंने ये सवाल पूछा आप महिला का दर्द नहीं सुन सकते महिला का दर्द नहीं सुन सकते महिला का दर्द सुने का आप धेरे नहीं है माईला का दर्दी जो सकते जैसे ही मैंने उससे ये सवाल पूछा जैसे ही मैंने उससे सवाल पूछा तुमारे साथ क्या हुआ वैसे ही एक सेकंड में वो कांपने लगी उसने अपने दिमाग में वो द्रिश्टे देखा और वो बेहोश हो गए मेरे सामने कांपती हुई बेहोश हो गए तो ये मैंने आपको सिरफ दो धारन दिये हैं स्पीकर सर इन्होंने मनिपूर में हिंदुस्तान की हतिया की है इनकी राजनेती ने मनिपूर को नहीं हिंदुस्तान को मनिपूर में मारा है हिंदुस्तान को कतल किया है हिंदुस्तान का मौडर किया है जैसे मैंने बाशन के शुरुआत में बोला भारत एक आवाज है भारत हमारी जन्ता की आवाज है दिल की आवाज है उस आवाज की हतिया आपने मनिपूर में की इसका मतलब भारत माता की हतिया आपने मनिपूर में की भारत माता को आपने मनिपूर के लोगों के मारा आपने मनिपूर के लोगों को मार कर भारत की हतिया की है आप देश द्रोही हो आप देश भग नहीं हो आप देश प्रेमी नहीं हो आप देश द्रोही हो आपने देश की हतिया मनिपूर में की प्लीच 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 प्ल लोगों के दिल में एक मिट बेटिये आप एक मिट बेटिये आप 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 प्लीज बेटिये आप प्लीज आप बोलें आप भारत माता के रख्वाले नहीं हो, आप भारत माता के हट्यारे हो प्लीज देखिए मानि सदेश्टिकन भारत मा हमारी माह है हमें सदन में बोलते समें सहीं बरतना चीए मैं अपनी मा की हत्या की बात कर रहा हूँ मैं मनिपुर में अपनी मा की हत्या की बात कर रहा हूँ मैं आदर से बोल रहा हूँ आपने मेरी मा की हत्या की मनिपुर में एक मेरी मा यहां बेटी है दूसरी माँ को आपने मनिपूर में मारा है और हर रोज जब तक आप हिंसा को बन नहीं करोगे तब तक आप मेरी माँ की हदिया कर रहे हूं हिंदुस्तान की सेना मनिपूर में एक दिन में शांदी ला सकती है हिंदुस्तान की सेना का प्रयोग नहीं कर रहे हो क्योंकि आप हिंदुस्तान को मनिपुर में मरना चाते हो तो अगर नरेंद्र मोधी जी हिंदुस्तान के अवाज नहीं सुनते है अगर हिंदुस्तान के दिल की अवाज नहीं सुनते है तो किसकी आवाज सुनते हैं दो लोगों की दो लोगों की आवाज सुनते हैं इसकी आवाज सुनते हैं इसके आवाज सुनते हैं और इसलिए सुनते हैं नो गलत तरीका माने सुदेशे आपका गलत तरीका है आप सीनियर सुदेशे हैं आप इस तरीके का बहार सदर में मत करिए आप बात करिए लेकिन इस तरीके से पोर्टे लाना यह उचितने हैं किसी तरीके से रावन रावन दो लोगों की सुनता था रावन दो लोगों की सुनता था मेगनाद और कुम्ब करद वैसे ही नरेंद्र मोदी दो लोगों की सुनते हैं अमिच शाह और अटानी बाई और बेनो लंका को लंका को हनुमान ने नहीं चलाया था लंका को रावन के अहंकार ने चलाया था प्लेज माने सदेशे आप सही है मिक बोले आप ये सदन है आप तरीके से बोले माने सदेशे रावन को नहीं मारा था रावन के अहंदार ने रावन को मारा था आप पूरे देश में केरोसीन फेक रहे हो पूरे देश में आप केरोसीन फेक रहे हो आपने मुर्पूर में केरोसीन फेकी और पे चिंगारी लगा दी अब आप भर्याना में कर रहे हो पूरे देश को आप जलाने में लगे हो आप पूरे देश में भारत माता की हत्या कर रहे हो धन्यवाद की तर